हे गाइस, मैं हूं Suraj Kanyal और स्वागत करता हूं आपका Hi Tech Bharat इस यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों बिना किसी देरी के चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों एयर विजुअल एप्लीकेशन आप कैसे यूज़ कर सकते हैं, क्या-क्या फीचर्स आपको इस ऐप के अंदर देखने मिलती है, सारी की सारी जानकारी आज की इस वीडियो में आपको देख दूंगा। जहां पर इस एप्लीकेशन को आपको जो है ओपन करना है, ठीक है, जहां पर आपको ये जो डाउन साइड में एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है गेट स्टार्टेड का, उसके ऊपर टैप करेंगे। वहाँ पर टैप करने के बाद यहाँ पर आप जो है नेक्स्ट नेक्स्ट कर सकते हैं या फिर इसे स्किप कर सकते हैं, ठीक है। थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन दिखाई देगा। यहाँ पर आप टैप करोगे तो लोकेट माई सिटी के ऑप्शन पे टैप करोगे तो आपकी जो सिटी है वो लोकेट करेगा जीपीएस के थ्रू, और जो है उस जगह का जो एयर क्वालिटी है, वेदर रिपोर्ट है, सब आपको देगा, ठीक है। यहाँ पर मैं टैप नहीं करता हूँ, मैं स्किप पे टैप करता हूँ। आप जो है लोकेट माई सिटी पे टैप करिए, ठीक है। तो स्किप पे टैप करते हैं। यहाँ पर फिर आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देता है। यहाँ पर आपको Mumbai का सबसे पहले दिखाई देगा, ठीक है, Mumbai का, और यहाँ पर आपको दिखाई देगा आपका एयर क्वालिटी Mumbai का। यहाँ पर आपको दिखाई देगा वेदर रिपोर्ट मंडे मतलब ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे का, और यहाँ पर डिग्री सेल्सियस वगैरह। और नीचे जाओगे तो यहाँ पर आपको अलग-अलग कंट्रीज़ के जो है वेदर रिपोर्ट्स दिखाई देंगे और एयर क्वालिटी भी आपको उधर दिखाई पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आपको डिटेल में देखना है तो यहाँ पर आप टैप कर सकते हैं और यहाँ पर टैप करके आप डिटेल में वेदर रिपोर्ट देख सकते हैं। लाइक यहाँ पर आपको टाइमिंग के साथ देखने मिलेगा, एट थर्टी को क्या है, इलेवन थर्टी को क्या है, टू थर्टी को क्या है, फाइव थर्टी को क्या है, एट थर्टी को क्या है, ओके। और यहाँ पर अगर आप वेडनेसडे पे जाओगे तो वेडनेसडे के भी आपको जो है टाइमिंग का देखने मिलेगा, ओके। और नेक्स्टली अगर आप सेवन डेज़ फोरकास्ट पे टैप करते हो, यहाँ पर अगर आप टैप करते हो तो अगले सात दिनों का जो फोरकास्ट है आपको यहाँ पर देखने मिल जाता है, ओके। और इतना समझा तो अभी आप यहाँ पर इस तरीके से देख सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं एयर क्वालिटी जो है बहुत ही ख़राब है। और अगर आप इसके ऊपर टैप करते हो, इसके ऊपर टैप करते हो तो आपको जो है, वेट अ सेकेंड, यहाँ पर बैक आते हैं, बैक आते हैं, इसको हम जो है छोटा कर लेते हैं, ठीक है। अभी आप यहाँ पर अगर आप टैप करते हो ना, और यहाँ पर आप टैप करते हो तो आपको जो है पता चलेगा कि हाँ ज़ीरो से फिफ्टी गुड, फिफ्टी से हंड्रेड के बीच ठीक है, ओके ओके मॉडरेट। यहाँ पर एक सौ एक से एक सौ पचास के बीच रहेगा तो अनहेल्दी, और यहाँ पर एक सौ पचास से दो सौ के बीच रहेगा फिफ्टी, मतलब वन फिफ्टी वन के से टू हंड्रेड के बीच में रहेगा तो यहाँ पर मतलब एकदम ही अनहेल्दी, इधर तो वेरी अनहेल्दी और इधर हजार्डस, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो Mumbai का अभी जो हाल है वो है वन फिफ्टी फोर में, मतलब अनहेल्दी का है, मास्क पहनना चाहिए ऐसा इधर दिखाई दे रहा है। यहाँ पर आपको दिखाई देता है कि किसने किसने कंट्रीब्यूट किया है ये डेटा को। यहाँ पर उनके नाम व-, मतलब ये जो गवर्नमेंट के जो है Indian system of air quality and weather, उन्होंने जो है तीनों ने कंट्रीब्यूट किया है इसके अंदर और जो है हमें इसमें दिया है कि ये रिजल्ट है। ओके, इतना समझा। अभी आपको जो है नीचे जो है देखने मिलता है आपका, नहीं इधर भी आपको बता देता हूँ, यहाँ पर आपको डिग्री सेल्सियस देखने मिलता है कि हाँ थर्टी डिग्री से ट्वेंटी फाइव डिग्री की सेल्सियस के बीच में जो है वेदर चलेगा। ओके, नीचे साइड में हम देखते हैं तो यहाँ पर आपको देखने मिलता है मैप्स। अगर आप मैप्स पे टैप करते हो तो आपको अलग-अलग कंट्रीज़ के जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो दिखाई देंगे। अभी इस वक्त प्रेजेंट में कैसा चल रहा है वो आपको इसमें दिखाई पड़ेगा, जहाँ पर कौन सी कंट्री में किस एरिया में जो है कितना एयर क्वालिटी पॉल्यूटेड है या कितना एयर क्वालिटी साफ़ है वो आपको यहाँ पर देखने मिलता है। ठीक है, जैसे जैसे आप इसको रखोगे वैसे वैसे आपको जो है बढ़ते जाएगा और आपको और बताते जाएगा, इसका डेटा और बढ़ते जाएगा। स्टैटिस्टिक्स पे टैप करते हैं और स्टैटिस्टिक्स में आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है ट्वेंटी फोर आवर्स होने वाले हैं और ट्वेंटी फोर आवर्स में आउटडोर का जो क्वालिटी एयर क्वालिटी है वो एकदम ही ख़राब है। और बाकी नेक्स्ट में जाते हैं, यहाँ पर आपको न्यूज़ और रैंकिंग्स देखने मिलती है। यहाँ पर अगर आप टैप करोगे तो ओके, जहाँ पर इस वक्त जो है मेजर सिटी जो है एकदम पॉल्यूटेड, तो यहाँ पर है पाकिस्तान का लाहौर, फिर उसके बाद आता है दिल्ली, उसके बाद आगे आगे आप देखते जाओगे तो बढ़ते जाएगा। ठीक है, यहाँ पर आपको पूरा लिस्ट मिलता है। यहाँ पर टैप करेगा न्यूज़, यहाँ पर रिसोर्सेस कहाँ से लिए हैं वो आपको देखने मिलते हैं। ओके, बाकी यहाँ पर शॉप का ऑप्शन पे टैप करो तो आप यहाँ पर शॉप वगैरह कर सकते हैं, वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आप चाहिए तो उसको भी जो है आप कर सकते हैं, एक्सप्लोर कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर आप प्लेसेस देख लिए, डिवाइसेस पे टैप करते हैं तो देखते हैं क्या मिलता है यहाँ पे, क्वालिटी मॉनिटर। ठीक है, यहीं पर ठीक है, यहीं पर आपको जो है जितना इंफॉर्मेशन जितना डेटा है आपको देखने मिल जाता है। बाकी थ्री डॉट पे टैप करेंगे तो यहाँ से आप जो है फ्रेंड को इनवाइट कर सकते हैं। बाकी जो है सेटिंग्स के ऑप्शन पे टैप करते हैं और देखते हैं इसके अंदर और क्या सेटिंग्स देखने मिलती है हमें। तो यहाँ पर आपको कुछ इतनी खास सेटिंग्स आई थिंक देखने नहीं मिल रही है। हाँ, अगर आपको यूनिट्स चेंज करना है ना, डिग्री सेल्सियस वाला कि किलोमीटर मिलीमीटर ये सब, तो आप यहाँ से ये वाला चेंज कर सकते हैं, माइल्स फ़ारेनहाइट्स एच जी आप ये रख सकते हैं। ठीक है, आपको अगर ये अच्छा लगता है तो। और बाकी दैट्स इट, इस तरीके से आप जो है यूज़ कर सकते हैं। विजेट ओपेसिटी आप कम ज़्यादा करना चाहते हैं तो आप ये भी कर सकते हैं। दैट्स इट, इस तरीके से आप जो है यूज़ कर सकते हैं अपनी इस एप्लीकेशन को। और क्या-क्या इसके अंदर फीचर्स देखने मिलती है मैंने आपको बता दिया। बाकी यहाँ पर लास्ट में आपको नोटिफिकेशन जो है देखने मिलता है, जो कि आप जो है कुछ नोटिफिकेशन वगैरह आएगा तो वहाँ पर आप देख सकते हैं। That's it, bye bye, take care, that's it.